और बट्टे कैसे सब लोग skyhawk recovery को अपन अपने डिवाइस में आज इंस्टॉल करने वाले। वीडियो को एंड तक देखना, मैं आपको कस्टम रोम फ्लैश करके भी बताऊंगा इस recovery से। भाई मैं ज़्यादातर नहीं बोलता हूँ, सब्सक्राइब और लाइक करो बोल के, सब्सक्राइब और लाइक कर दो आरो, आज बोल ही दे रहा हूँ पिंडा। कौन सी भी recovery अगर आपको अपने डिवाइस में इंस्टॉल करना है तो आपको मेक श्योर करना है कि आपके डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक रहना चाहिए। अगर नहीं पता है तो ऊपर आई बटन पे वीडियो मिल जाती है कैसे आप बूट लोडर को अनलॉक कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप गाइड में दिया हूँ। तो आप पहले उस वीडियो को देख लो, फिर इस वीडियो पे आ जाओ। आप कैसा पता करोगे कि आपके फोन का बूट लोडर लॉक है या फिर अनलॉक्ड है, तो उसके लिए मैं आपको स्टेप्स बताता हूँ। आपको अपने डिवाइस पे आ जाना है और यहाँ पे आपको अपने डिवाइस के सेटिंग्स पे चलना है। यहाँ पे आप अबाउट फोन पे टैप करेंगे और यहाँ पे MIUI version आपको दिखता है, इस पे आपको तीन चार बार टैप करना पड़ता। तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है you are now a developer, तो आपको बैक आना है। थोड़ा सा नीचे चलेंगे, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन आपको मिलता है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन मिल जाता, इस पे टैप करो। नीचे आने के बाद यहाँ पे मी अनलॉक स्टेटस का ऑप्शन आपको मिलता। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिस डिवाइस is unlock, इसका मतलब यहाँ पे अपने डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक्ड है। तो अपन रेडी है प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने डिवाइस को पावर ऑफ कर लेना है और यहाँ पे आपको अपने डिवाइस को फास्ट बूट मोड पे लेके जाना है। कैसा लेके जाना है, वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करके रखो, थोड़ी देर प्रेस करके रखो, यहाँ पे वाइब्रेशन होता और आपका डिवाइस खुल जाता। यहाँ पे देख सकते हैं फास्ट बूट मोड पे अपन आ चुके हैं। इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अपने डिवाइस को पीसी से कनेक्ट कर लेना है। जल्दी से मैं इसको पीसी से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो अपन चलते हैं यहाँ पे अपनी पीसी स्क्रीन पे। आपको फाइल्स डाउनलोड करना पड़ेगा, कुछ फाइल्स मैं आपको दे रहा हूँ, दो फाइल है, ज्यादा नहीं है। तो सबसे पहली फाइल यहाँ पे आपको ADB Setup file आपको डाउनलोड करना पड़ता है, ये ई एक्स ई फाइल है, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। सिंपली मैं क्या करूँगा, इस पर डबल टैप कर दूंगा, यहाँ पे मैं परमिशन को अलाउ कर दूंगा। तो यहाँ पे विंडो ओपन होता, आपको यहाँ पे वाई टाइप करना है, कीबोर्ड पे वाई टाइप करके इंटर मारो, तीन बार यहाँ पे वाई टाइप करके इंटर मार दो। तो यहाँ पे ड्राइवर्स इंस्टॉल करने को बोलता, आप नेक्स्ट टेक्स्ट करके सारे ड्राइवर्स अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना। ये ड्राइवर्स इंस्टॉल करना जरूरी है, नहीं तो आपका डिवाइस कनेक्ट नहीं होगा पीसी से। और यहाँ पे आपको skyhawk recovery की फाइल भी डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। ये सिर्फ पोको एक्स थ्री में वर्क करेगी, आप अपने डिवाइस की skyhawk recovery download कर लेना। फिलहाल जो ये है ये सिर्फ पोको एक्स थ्री में वर्क करेगी। तो मैं इस वाले फोल्डर को एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ, skyhawk recovery के फोल्डर को अपन एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे फोल्डर भी क्रिएट हो जाता, आप जिप फाइल को डिलीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, इस वाले फोल्डर को ओपन करना है। यहाँ पे आपको recovery की इमेज फाइल दिखेगी, इसको यहाँ से आपको कट करना है और आपको चलना है अपने सी ड्राइव पे। सी ड्राइव में आने के बाद यहाँ पे एडीबी करके एक फोल्डर क्रिएट हो जाता। अगर ये नहीं भी हुआ है तो आपको इसको खुद से क्रिएट करना है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फोल्डर एडीबी, इसको अपन ओपन कर लेंगे और इस वाली recovery को अपन यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको यहाँ पे ये सर्च बार दिखेगा, इस पे आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको सी एम डी टाइप कर देना है। इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको कुछ कमांड्स पास करना पड़ता, वो क्या क्या कमांड्स है मैं आपको बताता हूँ। कमांड्स अच्छे से पास करना, कोई भी अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो गई तो आपका कमांड एरर हो जाएगा। तो सबसे पहला कमांड है यहाँ पे फास्ट बूट डिवाइसेस, आपको टाइप कर देना है कीबोर्ड पे फास्ट बूट डिवाइसेस एंड जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सीरियल नंबर शो कर रहा, इसका मतलब अपना डिवाइस यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका। ये सीरियल नंबर शो करना जरूरी है, नहीं तो आपके डिवाइस में recovery इंस्टॉल नहीं होती। तो यहाँ पे सीरियल नंबर अपना शो कर रहा। अब नेक्स्ट कमांड पे चलेंगे, आपको यहाँ पे टाइप करना है fast boot flash recovery. Type कर देने के बाद आपको यहाँ पे इसको थोड़ा सा मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। जो recovery फाइल है skyhawk recovery file जो अपन पेस्ट करे थे, इसको यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिए। ड्रैग हो जाने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे सेंडिंग recovery, राइटिंग recovery, कुछ प्रोसेसिंग होगी, आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ओके फिनिश लिखा हुआ आ चुका है। तो अपने डिवाइस में सक्सेसफुली skyhawk recovery इंस्टॉल हो गई। यहाँ पे आपको लास्ट कमांड जो है पास करना पड़ता, वो क्या है, फास्ट बूट बूट आपको टाइप करना है। वापिस से आपको यहाँ पे फिर से recovery को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे downloading boot dot I M G कुछ लिखा हुआ आएगा और आपका डिवाइस ऑटोमेटिक बूट होगा recovery में। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको देखना है, कुछ भी छेड़खानी मत कर देना डिवाइस से। तो यहाँ पे अपना डिवाइस बूट हो रहा है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे वेट करता हूँ। देख सकते हैं अपने डिवाइस में जो है skyhawk recovery successfully install हो गई। जो इसका इंटरफेस है कुछ इस तरीके से है। अब अपन यहाँ पे रोम को फ्लैश करने वाले, तो उसके लिए मैं चलूंगा यहाँ पे वाइप पे, एडवांस वाइप पे मैं टैप करूंगा। तो यहाँ पे आपको Dalvik, pack cache, cache, meta data, data, इतने सारे ऑप्शन को सेलेक्ट करके यहाँ पे आपको टिक पे प्रेस कर देना है। यहाँ पे आपको कंफर्मेशन पूछता तो यहाँ पे आप टिक कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे वाइपिंग स्टार्ट हो चुकी है। वाइप हो जाने के बाद आपको यहाँ पे टिक पे प्रेस करना है और यहाँ पे आपको फ्लैश पे चलना है। थोड़ा सा नीचे चलेंगे, कौन सा भी रोम को फ्लैश करने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा फर्मवेयर फ्लैश करो। तो यहाँ पे अपन लेटेस्ट फर्मवेयर 14.0.1 को फ्लैश कर लेंगे। सिंपली मैं यहाँ पे इसको टिक करके फ्लैश कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फ्लैश अपना सक्सेसफुल हो गया। अपन यहाँ पे टिक पे प्रेस करेंगे। यहाँ पे अपन ऑक्टावी ओएस को फ्लैश करने वाले, इस पे मैं सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे मैं टिक वाले ऑप्शन पे प्रेस कर दूंगा। तो यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता। फ्लैश होने में थोड़ा सा टाइम लगता। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा वेट करने के बाद मेरे को सक्सेसफुल लिखा हुआ आ चुका है, मतलब अपना रोम यहाँ पे सक्सेसफुल फ्लैश हो चुका है। आपको यहाँ पे टिक वाले ऑप्शन पे प्रेस करना है, होम पे आना है, वाइप वाले ऑप्शन पे आपको चलना है। यहाँ पे आपको फॉर्मेट डेटा पे टैप करके कीबोर्ड पे वाई ई एस टाइप करके टिक कर देना है। फॉर्मेट प्रोसेस अपना हो गया, यहाँ पे टिक कर देंगे अपन और अपन अपने डिवाइस को रिबूट कर लेंगे। मैं आपको बताता हूँ ऑक्टावी ओएस बूट होता है या नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो ऑक्टावी ओएस है सक्सेसफुली बूट हो गया। एकदम ईजी प्रोसेस है, मेरे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो, आपको कोई भी एरर नहीं मिलेगा। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक कर लेते जाओ। तो चलो मिलते हैं फिर।